Hello friends, welcome to exam warriors. आज है 24 अप्रैल 2020 और 24 अप्रैल 2020 से CRENT AFFAIRS के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से जुड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखें। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर लें जिससे हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आपको हमारे चैनल पर साइंस के वीडियोस भी अवेलेबल हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर साइंस के वीडियोस भी देख सकते हैं। और आपको science, maths, reasoning, history and polity सभी वीडियोस और पूरे सिलेबस के साथ अवेलेबल होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फेसबुक ने हाल ही में मुकेश अंबानी की कंपनी जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड में कितने फीसदी की हिस्सेदारी की घोषणा की? तो अभी फेसबुक ने जियो कंपनी में कितनी 9.99 फीसदी, 9.99 प्रतिशत की हिस्सेदारी की घोषणा की। तो अभी किसने की? फेसबुक ने। किसने? फेसबुक ने की। तो इस क्वेश्चन का कौन सा पहला ऑप्शन सही है? चलिए, अब फेसबुक ने की है तो ये है फेसबुक के सीईओ कौन? मार्क जुकरबर्ग। कौन है? मार्क जुकरबर्ग। और इन्होंने फेसबुक की स्थापना कब की थी? फरवरी 2004 में। कब? फरवरी 2004 में। अच्छा, फेसबुक का मुख्यालय कहाँ है? मेनलो पार्क कैलिफोर्निया। कहाँ है? मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में। और इसके सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग। कौन है? मार्क जुकरबर्ग। और यह है फेसबुक का लोगो। क्या है? फेसबुक का लोगो। चलिए अभी देखते हैं किसमें किया, रिलायंस में। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक इस समय कौन है? कौन है? अनिल अंबानी। कौन है? अनिल अंबानी। तो ये है अनिल अंबानी। इनकी कंपनी कौन सी है? Reliance India limited. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1973। कब? 1973। किसने की थी? धीरू भाई अंबानी, जो इनके पिता थे। इसके सीईओ कौन है रिलायंस इंडिया के? अनिल अंबानी। कौन? अनिल अंबानी। तो इस क्वेश्चन का कौन सा पहला ऑप्शन सही था? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली शेन लुंग ने देश में आंशिक प्रतिबंध लगाने की तारीख तक के लिए कितने तारीख तक के लिए बढ़ा दी, जो 4 मई को समाप्त होने वाली थी। तो अभी सिंगापुर के प्रधानमंत्री ने क्या किया, प्रतिबंध, आंशिक प्रतिबंध बढ़ा दिया। कितने तक? एक जून तक बढ़ा दिया। कब तक? एक जून तक बढ़ा दिया। ये प्रतिबंध क्यों लगाया? क्योंकि अभी विश्व में एक महामारी कोविड नाइन्टीन चल रही है। कौन सी? कोविड नाइन्टीन चल रही है और इसको देखते हुए सभी देशों ने अपने देश में प्रतिबंध लगा रखा है, जो विदेश से लोग नहीं आ सकते और ना ही देश के लोग कहीं विदेश घूमने जा सकते हैं। ठीक है, तो इसको अमेरिका ने भी लागू किया है। तो सिंगापुर, सिंगापुर की राजधानी कहाँ? सिंगापुर सिटी। कहाँ? Singapore city. और सिंगापुर के प्रधानमंत्री कौन है? लू शेन लुंग। कौन? ली शेन लुंग। ठीक है। अच्छा, सिंगापुर की करेंसी क्या? Singaporean dollar. ठीक है, ये है ली शेन लुंग। कौन? ली शेन लुंग। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? हालिम याकूब। कौन? हालिम याकूब। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने विदेशी निवेश से जुड़े संरक्षक बैंकों को किस देश से आने वाले विदेशी निवेश की निगरानी में वृद्धि करने के लिए कहा? तो अभी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने विदेशी निवेश कहाँ से? चीन से जो विदेशी निवेश होता है तो उस पर निगरानी और कड़ी करने के लिए के आदेश दिए हैं। ठीक है, तो किसने दिए? भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने। इसको सेबी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेबी। ठीक है, तो ये है सेबी। सेबी की फुल फॉर्म क्या है? Securities and exchange board of India. क्या? Securities and exchange board of India. इसकी स्थापना कब हुई थी? 12 अप्रैल 1988 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ? मुंबई में। इसके चेयरमैन कौन है? अजय त्यागी। और ये कब पावर में कब आई थी? 1992 में, जब इसका एक्ट आया था, सेबी एक्ट 1992 में, तब ये पावर में आई थी। ठीक, इस क्वेश्चन का कौन सा डी ऑप्शन सही था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगले क्वेश्चन में हाल ही में सीमा सड़क संगठन ने किस राज्य के ऊपरी सुबनसिरी जिले में सुबनसिरी नदी के ऊपर दापोरिजो में 430 फीट लंबे बैली पुल का उन्नयन किया? किसका उन्नयन किया? उन्नयन मतलब बढ़ा दिया। तो अभी अरुणाचल प्रदेश में एक सुबनसिरी जिला है और उसमें एक सुबनसिरी नाम की नदी बहती है। उस नदी के ऊपर एक 430 फीट लंबा पुल बना था, जिसकी क्षमता अभी 24 टन थी। कितनी थी? 24 टन। अब इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया? 40 टन कर दिया। कितना? 40 टन कर दिया गया है। तो इसका कौन सा बी ऑप्शन सही है? इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर सही है? बी ऑप्शन सही है। ठीक है, चलिए अब देखें देखते हैं अरुणाचल प्रदेश। किसमें? तो ये है फिगर में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जगदीश मुखी। अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल बी डी मिश्रा। कौन? B D Mishra. यहाँ पर एक राष्ट्रीय उद्यान है, कौन सा? पाखुई। उसके बाद तीन यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में तीन बाघ अभ्यारण्य भी हैं। कौन कौन से? नामदफा, पाकुई और कमलांग। कौन? नामदफा, पाकुई और कमलांग। नामदफा इंपॉर्टेंट है क्योंकि नामदफा विश्व का ऐसा बाघ अभ्यारण्य है जो सबसे ऊंचाई पर स्थित है, सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है। ठीक, तो इतनी चीज़ें आप अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखेंगे। और कल ही मैंने अरुणाचल प्रदेश के बारे में आपको बताया कि अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे पूर्वी जिला है, भारत का सबसे पूर्वी जिला है और इसमें भारत का सबसे पूर्वी बिंदु बलांगू भी स्थित है। कौन सा? बलांगू भी स्थित है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय मूल के किस अमेरिकी नागरिक को शीर्ष विज्ञान बोर्ड का सदस्य नियुक्त किया? तो अभी सुदर्शनम बाबू, किसको? सुदर्शनम बाबू को अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने शीर्ष विज्ञान बोर्ड का सदस्य नियुक्त किया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का कौन सा सी ऑप्शन सही है? कौन सा सी ऑप्शन सही है? तो ये जो सुदर्शनम बाबू हैं वो भारत, भारतीय मूल के तीसरे ऐसे व्यक्ति हैं जिनको इस पद पर आसीन किया गया है। अच्छा, इन्होंने पीएसजी कॉलेज कोयम्बटूर तमिलनाडु से इंजीनियरिंग की डिग्री की, उसके बाद आईआईटी मद्रास से एमटेक किया और ये इस समय क्या है, advance additive manufacturing, physical metrology and computation materials में इन्हें 21 साल का अनुभव प्राप्त है। कितना? 21 साल का अनुभव प्राप्त है। इस क्वेश्चन का कौन सा सी ऑप्शन सही है। चलिए अगला देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी दिवस कब मनाया गया? तो अभी पृथ्वी दिवस मनाया गया 22 अप्रैल को। तो प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस क्यों मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस इसलिए मनाया जाता है कि पृथ्वी को बचाने, यानी पृथ्वी के पर्यावरण को बचाने और उस पर जितनी भी स्पीसीज जीव जंतु हैं वो हमारे पर्यावरण के हिस्सा हैं और उनके प्रति हमें जागरूक करने के लिए पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। पहली बार पृथ्वी दिवस कब मनाया गया? 1970 में। कब? 1970 में मनाया गया था। तो इस बार का आपको पृथ्वी दिवस का थीम याद रखना है। क्या याद रखना है? थीम याद रखना है। इस बार का थीम क्या है? क्लाइमेट चेंज। क्या है? क्लाइमेट चेंज। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्लाइमेट चेंज। अच्छा, पिछली बार का कितना था? पिछली बार का था सेव our species. क्या था? Save our species. इस बार एक डूडल भी बनाया है गूगल ने पृथ्वी दिवस के अवसर पर, और उसमें गूगल ने क्या दिखाया था? गूगल ने उसमें मधुमक्खियों की महत्व दर्शाई थी। क्या दर्शाया था? दर्शाया था मधुमक्खियों का महत्व दर्शाया था। तो ये है गूगल के द्वारा बनाया गया डूडल। तो गूगल ने 22 तारीख को अपना ये डूडल बनाया था, ठीक है। तो आपको इस बार की थीम याद रखनी है। तो इस बार की थीम ये ऊपर की है और नीचे की पिछले लास्ट ईयर की थीम लिखी लिखी हुई है, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना लॉन्च की? तो अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के चलते जितने भी ऐसे कर्मचारी हैं जो कोविड नाइन्टीन के मरीजों को देखने के लिए डायरेक्टली उनके संपर्क में आते हैं, अगर उनमें से किसी भी व्यक्ति को कोरोना वायरस हो जाता है और कोरोना वायरस से उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उनके परिवार वालों को 50 लाख रुपए का, 50 लाख रुपए की क्या दी जाएगी? सहायता दी जाएगी इस योजना के अंतर्गत। किस योजना के अंतर्गत? तो अब किस राज्य में हुआ है? मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। इससे पहले कौन थे? कमलनाथ। और मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? लालजी टंडन। कौन? लालजी टंडन। अच्छा, मध्य प्रदेश में खजुराहो का मंदिर भी है। क्या है? खजुराहो का मंदिर भी है। ला और मध्य प्रदेश में ही कंदरिया महादेव मंदिर भी है। कौन सा? कंदरिया महादेव मंदिर भी है। मध्य प्रदेश को और क्या कहा जाता है? मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? टाइगर स्टेट भी बोला जाता है। और सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कितने? छः हैं। सबसे ज़्यादा टाइगर भी कहाँ है? मध्य प्रदेश में। सबसे ज़्यादा वन कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। ठीक, ये इस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन? सी ऑप्शन सही था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय बैडमिंटन संघ और भारतीय खेल प्राधिकरण ने संयुक्त तौर पर 20 अप्रैल 2020 को किस के नेतृत्व में ऑनलाइन कोच विकास ऑनलाइन कोच विकास कार्यक्रम की शुरुआत की? तो अभी भारतीय बैडमिंटन संघ ने पुलेला गोपीचंद के साथ क्या किया? इस ऑनलाइन कोच विकास कार्यक्रम की शुरुआत की। इस कार्यक्रम से क्या होगा, जितने भी भारत के प्रशिक्षक हैं वो इंटरनेशनल लेवल के सभी कोचों से उनके अनुभव शेयर कर सकते हैं और उनसे नई नई टेक्निक्स सीख सकते हैं। तो उनके लिए ये, ये एक अवसर होगा कि नई टेक्निक को सीखना। क्या होगा? एक नई टेक्निक को सीखना। और अभी ये इस पर कौन उपस्थित थे? पुलेला गोपीचंद, जो कि एक विश्व स्तरीय बैडमिंटन के कोच हैं। कौन है? बैडमिंटन के कोच हैं। इनके साथ दो अन्य विदेशी कोच भी उपस्थित थे। तो ये हैं पुलेला गोपीचंद। कौन? पुलेला गोपीचंद। तो अब भारतीय बैडमिंटन संघ की स्थापना कब हुई थी? 1940 में। कब हुई थी? 1940 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। इसके अध्यक्ष कौन है? हेमंत विश्व शर्मा। कौन? हेमंत विश्व शर्मा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय वित्त मंत्री ने 20 अप्रैल 2020 को दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किस बैंक के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की पांचवी बैठक में भाग लिया? तो अभी हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने new development new development bank की पांचवी बैठक में क्या लिया? हिस्सा लिया। और ये बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की गई। ये पहले इस बैंक को ब्रिक्स बैंक के नाम से जाना जाता था। जो भी ब्रिक्स देश के सदस्य हैं वो इस बैंक में क्या करते हैं? इन्वेस्ट करते हैं और उन देशों को ये बैंक क्या लोन प्रोवाइड भी कराता है। ठीक है, तो, तो ये है ब्रिक्स की कंट्रीज़ जो ब्रिक्स में है। तो ब्रिक्स की जब स्थापना हुई थी तो उसमें ये एस नहीं होता था। क्या नहीं होता था? एस नहीं होता था। ठीक, इसके जितने भी लेटर्स हैं ब्रिक्स के, वो अपने अपने लेटर्स एक कंट्री को डिनोट करते हैं। तो पांच कंट्रीज हैं, कौन सी? Brazil, Russia, India, China and South Africa. South Africa कब बना? कब बना? 2010 में। साउथ अफ्रीका कब आया? 2010 में। अच्छा, ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? ब्रिक्स की स्थापना जब हुई थी 2006 में, लेकिन ये कब फॉर्मेशन हुआ इसका, ये एक्ट के साथ कब फॉर्मेशन हुआ इसका? 2009 में, जून 2009 में। ठीक, तो ब्रिक्स की स्थापना अगर पूछी जाती, फॉर्मेशन पूछा जाता है तो कब हुआ था? 2009 में हुआ था। कंट्रीज़ कितनी है इसमें? पांच कंट्रीज़ हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मानसून से पहले राज्य में जल निकायों को गहरा करने के लिए सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान के तीसरे संस्करण की शुरुआत की? तो अभी गुजरात ने। किसने? गुजरात ने।
सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान की तीसरे संस्करण की शुरुआत की। तो इस प्रोग्राम के अंतर्गत ये क्या करते हैं, जल के लिए, जल को जो बारिश का जल है उसको इकट्ठा करने के लिए बड़े-बड़े तालाब खोदते हैं और उसमें अपने जल को इकट्ठे कर लेते हैं और उस जल से फिर क्या करते हैं, जहाँ पर पेयजल और सिंचाई के लिए जल उपलब्ध नहीं होता है तो इस जल से उसकी आपूर्ति की जाती है। तो किसने किया अभी? गुजरात ने। किसने? गुजरात ने किया। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर, गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी और गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत। कौन? आचार्य देवव्रत। मैंने आपको कल ही बताया था गुजरात के बारे में। तो गुजरात, यह है मैप में गुजरात। गुजरात में गिरी की पहाड़ियाँ हैं। कौन सी? गिरी की पहाड़ियाँ हैं। तो यहाँ पर एक गिरी अभ्यारण्य है। कौन सा? गिरी राष्ट्रीय अभ्यारण्य। तो इसमें क्या पाया जाता है? एशियाई सिंह। कौन सा? एशियाई सिंह। एशियाई सिंह, एशियाई सिंह के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद एक और यहाँ पर अभ्यारण्य है, कौन सा? नल सरोवर। कौन सा? नल सरोवर, जो कि एक पक्षी विहार है। क्या है? पक्षी विहार है। ठीक। अच्छा, यहाँ से क्वेश्चन और बनाता है कि इसमें गुजरात में गांधी जी का जन्म भी हुआ था, गुजरात के पोरबंदर में। तो गांधी जी ने अपना एक साबरमती आश्रम बनाया था, वो किस नदी के किनारे बनाया था? तो किस नदी के किनारे बनाया था? साबरमती नदी के किनारे बनाया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। चलिए, और अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन है, देश में ऐसा पहला ग्रीन राज्य कौन सा है जिसमें कोरोना वायरस के मामले नहीं हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शन में से इनका, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। अब कल के क्वेश्चन का आंसर, और कल का क्वेश्चन था, हाल ही में मैटरहार्न पर्वत जो सुर्खियों में रहा किस महाद्वीप में स्थित है? तो किस महाद्वीप में स्थित है? यूरोप में स्थित है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था। तो चलिए, ये था आज का हमारा वीडियो। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching. Exam warriors always with you.